दोस्तों, उत्तराखंड में इस बार 30 अप्रैल 2020 तक 11 हेक्टेयर जंगलों का नुकसान हुआ है। ये आंकड़ा भले ही सुकून भरा हो, किंतु इसके पीछे की सच्चाई कुछ और है। कारण है इस बार लॉकडाउन, पूरे देश में लॉकडाउन है और इसके साथ ही साथ उत्तराखंड में लगातार वर्षा और भारी मात्रा में बर्फबारी हुई है। इस बार उत्तराखंड के चार जिलों में सबसे ज़्यादा वनाग्नि की घटनाएं हुई हैं। उनमें बागेश्वर, चमोली, नैनीताल और पौड़ी गढ़वाल हैं।
जलते जंगल से न केवल वन्य जीवों की हानि होती है बल्कि जड़ी बूटी वन्य संपदा का भी बहुत नुकसान होता है।
उत्तराखंड में फायर सीजन 15 फरवरी से शुरू हो जाता है और मानसून आने तक रहता है। यदि पिछले साल के तुलना में इस बार के वनाग्नि की घटनाओं का नज़र डालें तो पिछले साल बहुत अधिक मात्रा में प्रत्येक ज़िले में बहुत ज़्यादा घटनाएं हुई हैं, जिसका अवलोकन कुछ इस प्रकार है। उत्तराखंड के मुख्य वन संरक्षक वनाग्नि बी के गंगटे कहते हैं, इस बार अप्रैल तक Forest Fire की काफ़ी कम घटनाएं हुई। पिछले साल के मुकाबले करीब डेढ़ गुना कम घटनाएं हुई और करीब नौ गुना कम नुकसान हुआ। उन्होंने कारण बताते हुए कहा कि इसके पीछे लॉकडाउन में मानवीय दखल का कम होना और लगातार बारिश बड़ी वजह है। विभाग भी पूरी तरह अलर्ट है। समाचार पत्रों के अनुसार वन अनुसंधान केंद्र हल्द्वानी इस समय इसी गतिविधियों को लेकर शोध कार्य करने में लगा है। वन विभाग वनाग्नि रोकने के विभिन्न कदम उठा रहा है, जिनमें सड़कों के किनारे, पैदल मार्ग के किनारे से पिरूल, घास आदि को नियमित रूप से हटाया जा रहा है। संवेदनशील क्षेत्रों को चिन्हित किया जा रहा है। सूचना के आदान प्रदान के लिए व्हाट्सएप ग्रुप बनाए गए हैं। इसके अतिरिक्त गांव स्कूलों के स्तर पर जन जागरूकता अभियान, फील्ड कर्मियों को उच्च क्वालिटी की लिथियम बैटरी चालित ब्लोअर व टॉर्च प्रदान करना, आपदा कंट्रोल रूम व पीएनटी नंबर सक्रिय करना।